पिसल मेर के लाठी से बड़ी खबर बता रहे हैं आपको सोडा कोर गाव के पास भीशन ट्रेन हाथसा हो गया है ट्रेन की चपेट में आने से 9 उटो की दर्धनाक मौत हो गई है एक साथ 9 उटो की मौत से क्षेत्र में संसेनी फैल गई है सूचना मिलने पर आसपास की ग्रामीन मौके पर पहुँच गए है और ग्रामीनों ने वनवे भाग और एलवे स्टेशन को सूचित किया है पूर में भी ऐसे हाथसे हो चुके हैं कई उट इस तरह से काल का ग्रास बन चुके हैं दर्दनाख हाथसा हुआ है नौ उटो की मौत हो गई है ट्रेन की चपेट में आने से लगा तार इस प्रकार के हाथसों से ग्रामीनों में भारी रोश है जैसल मेर के लाठी से एक खबर है जहान नौ उटो की मौत हो गई है ट्रेन की चपेट में आने से ये दर्दनाख हाथसा हुआ है नौ उट मारे गए हैं एक साथ नौ उटों के मौत से क्षेतर में संसनी फैल गई है आपको बता दे ट्रेन की चपेट में आ गए ये नौ उट और इस भीशन और दर्दनाख हाथसे का शिकार हो गए सोडा कोर गाओं के पास हुआ है ये भीशन ट्रेन हाथसा ट्रेन की चपेट में आ गए और इस पर अधिक जानकारी देने के लिए हमारे सहयोगी श्रीकान तव्यास फोन लाइन पर जोड़ चुके हमारे साथ में श्रीकान बहुत ही दर्दनाक हाथसा है नो ऊट ट्रेन की चपेट में आ गए क्या कुछ जानकारी इस बारे में आपको बजादू कि जनमेर के लाथी चेतर के पास जो शोड़ाप और गाओं है वहीं जो है ये वीशन ट्रेन आटसा हुआ है बता जारा है कि ट्रेन की चपेट में आने से पूर में भी ऐसे हाथसे हो चुके जहां उट जो है नाचसों में एकाल का ग्राज बने है उसको लेते वे जो है आथसों को देख ग्रामिड़ाव में काफी रोज़ है और इसका जो है इस ता ही समादान चाहते है लाथी चेतर का जो सोड़ाग और गाओं है उसके पास की जी श्रीकान दी जो सबी उट थे ये रेल की पठरी पे चड़ रहे होंगे रेल क्रॉस कर रहे थे किस तरह से हाथसा हुआ क्या कुछ अपडेट इस बारे में ये तो जाज का है कब ये हुआ क्या देर रात हुआ या अलसुबह हुआ इसको लेकर अभी तक स्थती पनाते दी गई है टीम मौके पर बहुत रही है और वहीं रेलियो स्टेशन की टीम को भी जो है वो कह दिया गया है कि इस तरह की घटना हुई है अब देखने की बाद ही है कि टीम आती है क्या कुछ करती है सेंपल लेती है ये क्या कारण है उसके बारे में क्या करती है बिल